नमस्कार दोस्तों, welcome back to my channel, to my Hindi channel. और इस वीडियो में हम एक बहुत इम्पॉर्टेंट मैसेज को शेयर करेंगे जो कि कलेक्टिव के लिए है। तो let's get started and let's find out कि सोर्स क्या चाहते हैं, आज हम क्या जानें। मैं इस रीडिंग के लिए अपने टैरो कार्ड्स यूज़ करूँगी, ऑटो रीडिंग और राइटिंग यूज़ करूँगी और इंट्यूटिव रीडिंग के साथ ये सेशन चलेगा। रीडिंग की शुरुआत में ही मुझे कुछ पॉइंट्स दिए गए हैं जो मैं आपके आगे प्रस्तुत करती हूँ। उससे पहले मैं ज़रा इसकी एनर्जी और इसकी मेन थीम पे चली जाती हूँ। तो जो भी ये व्यक्ति है जो कि कलेक्टिव को, पूरे कलेक्टिव को आज रिप्रेजेंट कर रहे हैं इस चैनलिंग में, जिनसे काफ़ी लोग रेजोनेट करेंगे, जिनकी ज़िंदगी से मतलब इनका और बाकी लोगों का टेम्पलेट एक ही है। <clears throat> तो पहला कार्ड अपने आप गिरा है, this is nine of swords. Okay, तो दूसरे पे चलते हैं, ten of nine of cups. So nine of swords, nine of cups, very interesting. Number nine is very strong over here, Lakshmi. अगला कार्ड है टू ऑफ स्वॉर्ड्स, यानी कि तीसरा कार्ड, और चौथा कार्ड होगा हमारा फाइव ऑफ पेंटिकल्स। अगला कार्ड है टेम्परेंस। तो I think यहाँ तक मेरे लिए काफ़ी है, मुझे बात समझ में आ रही है और आप लोगों को समझाने में भी आसानी होएगी इस वक्त इनकी वजह से। Thank you tarot इतने अच्छे कार्ड्स देने के लिए। और दोस्तों मैं आपको एक चीज़ बताना चाहती हूँ कि हम लोग खुद ही एनर्जी क्रिएटर्स हैं। हम यहाँ पे जितने भी लोग हैं हम एनर्जी ट्रांसम्यूटेटर्स बन के प्लानट पे आए हैं, इसीलिए हम इनर वर्क कर रहे हैं। उस दिन मैंने एक इंटरव्यू देखा था मनोज वाजपेयी का, एक बॉलीवुड के एक्टर है मनोज वाजपेयी, वो मुझे काफ़ी पसंद है कि एक्टिंग वाली जो इंडस्ट्री है उससे मेरे को ज़्यादा कनेक्शन फील नहीं होता, जबकि मैंने उन लोग के साथ काम भी किया है, खुद भी एक फिल्म लिखी है, खुद भी कुछ सीरियल्स में एक्टिंग करी है। यहाँ पे कुछ लोग जानते होंगे कि मेरा मार्केटिंग का बैकग्राउंड रह चुका है और काफ़ी बड़ी-बड़ी फिल्मों में मैंने मार्केटिंग करी है। डिजिटल मार्केटिंग जब इंडिया में नया नया आया था तो हम लोग ही करते थे। ऐसे बहुत से मैंने काम किए हैं जिसकी वजह से मुझे बहुत से सेलिब्रिटीज़ मिले हैं। बचपन से ही मुझे सेलिब्रिटीज़ मिलते रहे हैं। जब मैं बहुत छोटी थी मैंने एक शॉर्ट फिल्म भी करी थी दूरदर्शन के लिए, जो कि मतलब हर कुछ कुछ देर में चलाई जाती थी। और कुछ फिल्म स्टार्स से मैं बचपन में भी मिली थी। तो पता नहीं क्यों ऐसा क्या है कि वो लोग मेरी तरफ अट्रैक्ट होते हैं या मैं उनकी तरफ अट्रैक्ट हुई हूँ, लेकिन मुझे इतना पता है कि ये लोग जो भी काम करते हैं कहीं ना कहीं इससे इल्यूमिनाती का फ़ायदा होता है और इसीलिए ये जो लस्ट फैलाते हैं प्रेम के नाम पे, इससे बहुत लोगों का नुकसान होता है। आज की डेट में बहुत से ऐसे लोग जो प्यार में तड़प रहे हैं, फ़िल्मों में जो भी उल जलूल चीज़ें दिखाई जाती हैं प्यार के नाम पे, उसको देख के बहुत से लोग बर्बाद हो जाते हैं। लेकिन जैसे जैसे आप इनर वर्क करते जाओगे, ये बड़ी कमाल की चीज़ है इनर वर्क। और आज सुबह ही मुझे ये ख्याल आया था कि इनर वर्क करने वालों को अपनी दुनिया इतनी क्यों पसंद है। वो इसलिए कि अंदर ही अंदर इतना सब कुछ होता रहता है, ऐसा लगता है कि पूरे ब्रह्मांड की सैर कर रहे हो कहीं गए बिना। जब आप उस फीलिंग में आने लग जाते हो, जब आप उस जोन में आने लग जाते हो ना, तब आपको असली मज़ा आता है इनर वर्क का। और वो तभी आता है जब आपके वूंड्स जो है वो धीरे धीरे हटने लग जाते हैं। और इस चैनलिंग में और अब आने वाली जितने भी कुछ चैनल चैनलिंग्स होंगी उसमें मेरा यही गाइडेंस मुझे मिली है कि आप इन वूंड्स पे ज़्यादा ध्यान दो ताकि लोगों की हीलिंग होए। तो मैंने कहा ठीक है, आप लोग मेरे साथ स्पेशली पर्सनली भी काम कर सकते हो, because therapies में बहुत बढ़िया हीलिंग होती है। और ऐसे ऐसे ज़िद्दी लोगों की हीलिंग मैंने करी है जिनकी लाइफ में ऐसी ऐसी चीज़ें हुई हैं कि अगर कोई सुन लेना तो उसको ही चक्कर आ जाए, फिर भी वो लोग आते हैं, सेशंस लेते हैं, अपने पे ही काम करते हैं, अपनी जॉब भी कर रहे हैं, अपनी ज़िंदगी में भी जी रहे हैं, और साथ में कितनी कृपा है उन लोगों पे भी सोचो कि अपना इनर वर्क भी कर रहे हैं, कर पा रहे हैं। क्योंकि ये वूंड्स, ये घाव जब तक आपके नहीं जाएंगे तब तक आपका कुछ नहीं हो सकता उद्धार। और ये घाव भी तभी जाएंगे जब आप सरेंडर कर दोगे और आत्मसमर्पण करने के बाद आप, जैसे ये जो डाकू होते हैं जब ये आत्मसमर्पण करते हैं, ये किसके आगे करते हैं? पुलिस के आगे, ऐसे लोगों के आगे, कभी-कभी उनका इनकाउंटर भी हो जाता है। लेकिन हम आत्मसमर्पण कर रहे हैं अपने गुरु के आगे और पूरे राम दरबार के आगे। तो दोस्तों मूव इन करते हैं अब चैनलिंग की मेन मैसेज में। आप सोच रहे होंगे मेरे चेहरे पे इतनी खुशी क्यों है, इतनी हंसी क्यों है, मुझे क्या ऐसा फील हो रहा है ये रीडिंग करते वक्त। तो मुझे एक्चुअली सुबह से ही ये मैसेज आ रखा है, तो मैं उस मैसेज की वजह से, उस मैसेज की डेप्थ को लेके मैं खुशी फील कर रही हूँ। तो मैं ये खुशी आप सब में बांटना चाहती हूँ। तो सबसे पहला कार्ड आया है नाइन ऑफ स्वॉर्ड्स। चैनलिंग के एंड तक, कलेक्टिव मैसेज के एंड तक आपको सारी बात समझ में आ जाएगी। ये आप हैं या ये आप रह चुके हैं, ठीक है। वैसे तो ये सारे कार्ड्स आप देखिए, ये सब आपके लिए निकाले मैंने, ये आपके बारे में मुझे बताया जा रहा है, आपके बारे में, आपकी क्वालिटीज़ के बारे में, आपकी कौन सी चीज़ बहुत प्रॉब्लमेटिक है इस वक्त और कौन सी चीज़ जो है आपको सताती है, कहाँ पे आप बहुत अच्छे हो और वाकई में एक स्टार सीड हो, एक स्टार सीड हो या एक ट्विन फ्लेम हो, एक दिव्य आत्मा हो, ठीक है। तो अभी मैं एक्सप्लेन करती हूँ, ठीक है। मैसेज क्या है कि मैसेज है रिलेटेड विश्वासघात के साथ, बिट्रेयल, और साथ में एक बहुत बड़ा डर की एनर्जी इंसान के साथ जब जुड़ जाती है तो वो बेचारा आगे कैसे बढ़ेगा, किसी पे ट्रस्ट कैसे करेगा। सीताराम चैंट, सीताराम चैंट बड़ा मदद करेगा। Some people are trying to distract you because they want you to stay away from your blessings and gifts. ये देखिए, ये अभी मैंने दो चार मैसेजेस निकाले हैं, बाकी तो मैं अब लिख ही रही हूँ। <clears throat> तो जो मेन मैसेज मुझे आया है, विश्वासघात का आया है, उसमें ये चीज़ क्लियर होके आ रही है कि आपके ना कभी भी दोस्त नहीं बनते, बन ही नहीं पाते। आपको हमेशा आपके दोस्तों ने धोखा दिया। Betrayal by best friends, betrayal by best friends आपको इतना ज़्यादा मिला है स्कूल टाइम से ही, स्कूल एज से ही। आप में से कुछ लोग तो ऐसे हो, अगर आप याद करोगे पीछे अपने पास्ट में जाओगे, क्योंकि हम आज इसी की हीलिंग के बारे में बात कर रहे हैं। The betrayal by best friend B F F template, ये आपके टेम्पलेट में ये प्रॉब्लम है जिसमें कि आपको कभी भी अच्छे मित्र मिले ही नहीं, सारे के सारे कमीने मित्र मिले <laughs> और not in a positive way I am saying, ऐसे लोग मिले आपको जिन्होंने आपको इतना टॉर्चर दिया, इतना हर्ट किया, इतना दुख दिया, इतना गलत किया आपके साथ कि आप सोच भी नहीं सकते। कोई नॉर्मल इंसान तो इतना, इतने बुरे दोस्त झेल भी नहीं सकता। और सोचिए इतनी कुसंगति होने के बावजूद इतने दोस्त ऐसे बने जो सिर्फ आपका बुरा ही चाहते थे, उसके बावजूद आज आप यहाँ हो, इनर वर्क कर रहे हो और वो पता नहीं कहाँ सड़ रहे हैं। उन लोगों के कर्मास इतने इतने ज़्यादा, कर्मा का बैगेज इतने ज़्यादा है, इतना ज़्यादा कि अब ये सेशन तो मैं कम से कम दो घंटे का कर सकती हूँ। अगर आप में क्षमता है ना तो मुझे लिख के भेजना नीचे कमेंट में। अगर आप चाहते हो कि मैं इतने लंबे सेशंस करूँ तो वो दो घंटे के सेशंस ऐसे होंगे कि आपको पूरी की पूरी स्टोरी समझ में आ जाएगी हमेशा हमेशा के लिए। कुछ कुछ ऐसी चीज़ें होती है जो मैं कॉन्वर्सेशनल हिप्नोसिस के थ्रू भी ठीक करती हूँ लोगों की। उसके लिए मुझे वो लोग सामने चाहिए, तभी आपको पता है मेरे जितने भी सेशंस होते हैं उसमें कोई मैं ईमेल पे आंसर नहीं भेजती जैसे कई लोग भेजते हैं, या फिर एक कोई वीडियो बना के रिकॉर्डेड वीडियो भेज देते हैं। मैंने कितनी दफ़े ऐसे सेशंस किए हैं जो चार चार घंटे तक गए हैं। कोई और स्पिरिचुअलिस्ट थेरेपिस्ट आपको मिलेगा वो आपको एक डेढ़ घंटे से ज़्यादा नहीं सुनेगा। मैंने अपने स्टूडेंट्स के साथ कह सकते हो, अपने क्लाइंट्स के साथ मैंने इतना इतना समय बिताया एक एक सेशन में कि कुछ लोग मेरे पास एक एक साल से आ रहे हैं, बार बार आते हैं बीच बीच में, जैसे जैसे उनको ज़रूरत महसूस होती है। एक लड़की तो ऐसी है जो कंटिन्यूसली थेरेपी कर रही थी, उसको मैंने फिर आठ महीने का ब्रेक दिया था खुद ही, क्योंकि मैं चाह रही थी कि उसके अंदर से वो चीज़ें निकलें। जब वो निकलेंगी, बाहर सरफेस पे आएंगी, तभी तो हम कुछ काम कर पाएंगे ना आगे।
तो बताना मुझे दोस्तों, अगर आपको लॉन्ग सेशंस चाहिए जिसमें हम इन वुंड्स को हील भी कर सके, उन वुंड्स के एकदम तह तक जा सके, और वो लॉन्ग सेशंस हो सकता है मैं लाइव चैनलिंग के थ्रू भी कर सकती हूँ और ऐसे भी कर सकती हूँ। वो डिपेंड करता है उस टाइम पे क्या है, कितनी शांति का माहौल है, क्योंकि कई दफ़े लाइव सेशंस कर रहे होते हैं तो बीच बीच में से बहुत शोर शराबा भी जाता है। उसकी वजह से मुझे लगता है कि ये अभी सही है या नहीं है, क्योंकि लाइव सेशन में भी एक प्रॉब्लम होती कि बहुत सारे लोग आ जाते हैं, तो उन सबके मैसेजेस, उन सबकी एनर्जी एकदम से मेरे पेरिफेरी में पॉप इन करने लग जाती है। तो इसलिए मैं therapy sessions one to one करती हूँ ताकि एक एक समय पे एक ही व्यक्ति पे ध्यान दिया जा सके और उसकी वो सारी दुविधाएँ एक एक करके हल होए, मतलब हर एक सेशन के साथ एक एक दुविधा हल होती जाए, कुछ ना कुछ हल होता जाए। तो इतना विश्वासघात जब आपको मिला है तो बहुत कम उम्र से मिलना शुरू हो गया था। एक आधे कुछ अच्छे मित्र भी बने हैं आपके, लेकिन जब भी आपका कोई अच्छा फ्रेंड बना है तो या तो वो आपसे किसी कारण से दूर चला गया, या उसके पेरेंट्स का ट्रांसफ़र हो गया, या उसका <clears throat> कुछ ऐसा कुछ हुआ, मतलब जो जिसमें आप उसको ब्लेम नहीं कर सकते थे, ना वो आपको ब्लेम कर सकता था वो मित्र, या जो भी सिचुएशन थी उसमें सिचुएशन इंपॉर्टेंट थी। लेकिन अधिकतर जितने भी आपको मिले उन सबने आपको यूज़ किया, धोखा दिया, आपको चीट किया, आपके साथ गलत व्यवहार, दुर्व्यवहार किया, या फिर आपके अंदर एक घाव दे के वो चले गए। छोटे थे आप, घाव मिल गया और वो घाव जो है वो ज़िंदगी भर आपके साथ रहा। फिर उस एक घाव ने और घावों को अट्रैक्ट किया, क्योंकि हर एक घाव भी एक पोर्टल की तरह होता है। इसीलिए मैंने इस चैनलिंग में ये कहा है कि हम सब पोर्टल क्रिएट करते हैं, लेकिन हम क्या है हमारे अंदर स्पेशलिटी कि we are transmutators of energy. हम लोग ना एनर्जी को क्रिएट कर सकते हैं, ना हम उसको डिस्ट्रॉय कर सकते हैं, हम उसको बस एक स्थान से दूसरे स्थान पर ले जा सकते हैं। तो जब आप एक टेम्पलेट में पैदा होते हो ना, तो उसमें बहुत सारी एनर्जीज होती हैं, ठीक है। वो सारी एनर्जीज़ का जो लमसम होता है वो आप होते हो, और फिर उन सारी एनर्जीज़, वही एनर्जीज़ दूसरी एपिसोड्स को, इंसिडेंट्स को, सिचुएशंस को अट्रैक्ट करते हैं फ्रॉम टाइम टू टाइम। तो काफ़ी सारे मैसेजेस आ चुके हैं मेरे पास ऑटो राइटिंग के द्वारा। अब सबसे पहले मुझे ये बताया जा रहा है कि जब आप छोटे थे तो आपने काफ़ी समय तक hurt, betrayal, rejection, deep emotional pain, sense of loss, ये सब आपने एक्सपीरियंस किया अपने दोस्तों की वजह से इतनी कम उम्र में। और आपके आसपास कोई ऐसे बच्चे थे या कोई ऐसी एक स्पेसिफिक फ्रेंड हो सकती है या हो सकता है जो हमेशा आपके, आपसे जेलस रहते थे और आपको किसी ना किसी कुछ ना कुछ शब्द बोल के आपको नीचे गिराते थे। एक होता है टांग खींचना, कि फ्रेंड टांग खींचते हैं, रोस्ट करते हैं। कुछ ऐसे दोस्त होते हैं जो हमेशा आपको रोस्ट करते रहते हैं। जैसे हमारे भाई बहनों के बीच में ये बहुत होता है, हम एक दूसरे को बहुत छेड़ते हैं, तू ऐसा तू ऐसी, मस्ती में। लेकिन एक होता है कि कुछ इस तरह से एक ही बात को बार बार बोलना कि जैसे कि फॉर एग्जांपल तुम्हारी कोई, तुम्हारा कोई फ्रेंड है जो कि बहुत टॉल है और तुम शॉर्ट हो, बार बार तुम्हारा फ्रेंड यही बोलता रहे कि मैं तो बहुत टॉल हूँ, ये शॉर्ट है, मैं तो बहुत टॉल हूँ, ये शॉर्ट है, मैं तो बहुत टॉल हूँ, ये तो शॉर्ट है। और जब वो टॉल शब्द बोले तो वो बहुत अपने आप को बहुत ऐसे दिखा के बोले कि मैं बहुत सही हूँ, और जब वो शॉर्ट बोले तो वो ऐसे कहे कि ये तो शॉर्ट है, you know. या फिर मान लो हमारे ज़माने में तो थिन शेमिंग भी बहुत हुआ करती थी, तो जैसे कि एक कोई बच्चा है वो बहुत ही पतला है, पतला दुबला है, सुकड़ा है एकदम ही बच्चा। कुछ बच्चे ऐसे होते हैं ना, सुकड़े होते हैं, I was also one of them. तो कोई आके आपको बार बार बोले कि तुम तो सुकड़े हो, सुकड़े बोम्बिल हो, या ककड़ी हो, या ऐसे हो, जो भी हो, और अपने आप को हमेशा ऐसे बोले कि मैं तो बहुत ही बढ़िया हूँ, मैं तो नानी के घर जाता हूँ, मैं तो दूध मलाई खाता हूँ, मैं तो मोटा होके आता हूँ, समथिंग समथिंग। ये बस ऐसे मुझे दिए जा रहे शब्द, मुझे किसी ने ऐसे ककड़ी और ये सब नहीं बोला है बचपन में, मैं आपको बस एक एग्जाम्पल दे रही हूँ। हाँ, दूसरी और अलग अलग भिन्न भिन्न प्रकार की चीज़ें बोली होंगी। तो काफ़ी ऐसे शब्द थे जिनको आप शायद सीरियसली भी नहीं ले रहे थे, आप उनको हँसी मजाक में ही टालते थे, क्योंकि एज अ चाइल्ड ऑल्सो आपका जो नेचर था वो बड़ा ही मिलनसार था, मिलनसार, फ्रेंडली, हैप्पी, बड़े क्यूट से बच्चे थे आप, बहुत ही प्यारे से बच्चे, मज़ेदार बच्चे, जो आपके साथ अपना समय बिताएगा वो व्यक्ति खुश रहेगा, कुछ ऐसी आपकी एनर्जी थी। और आपके पास वो गुण भी था कि आप अपनी दुनिया में भी रहना जानते थे। आपको पेरेंट्स आपके आपके बारे में ये बोलते होंगे कि ये तो अपनी दुनिया में बचपन से ही रहना जानता है या जानती है। लेकिन जैसे जैसे बुरी चीज़ें होती हैं या जैसे जैसे कुछ अनहोनियाँ घटती हैं, कुछ एक्सपीरियंसेस होते हैं बच्चों के साथ और उनको कोई ठीक से हील नहीं कर पाता, कोई उन्हें समझाने वाला नहीं होता। अब जैसे मान लो उनके माता पिता हैं, वो पॉवर्टी कॉन्शियसनेस से जूझ रहे हैं, ठीक है, और वो दिन भर रोते रहते हैं पैसों को लेके कि पैसे नहीं हैं, पैसे नहीं हैं, ये नहीं है, अब वो नहीं है, हम कितने गरीब हैं, हम कितने दुखी हैं, हमारा तो अपना घर ही नहीं है, हमारा तो ये नहीं है, हमारा तो वो नहीं है, या जो भी है। इसमें पेरेंट्स को ब्लेम नहीं किया जा रहा। <clears throat> हो सकता है घर में ही माता पिता के अंदर किसी चीज़ को लेके बहुत ज़्यादा एडिक्शन हो, माँ को शायद बहुत ज़्यादा गॉसिप करने की एडिक्शन हो, पिता को हो सकता है बहुत ज़्यादा सिगरेट पीने की एडिक्शन हो, डिपेंडिंग ऑन आप कौन से कल्चर से हो। विदेशों में कई बार उल्टा भी होता है, इंडिया में भी होता है कि मुझे कोई मेरी स्टूडेंट मिली थी, उसने मुझे कहा था कि उसकी मदर को स्मोकिंग की बहुत बुरी हैबिट, एक्चुअली उसने नहीं बताया था, मैंने ही रीडिंग के द्वारा बताया था कि ऐसे ऐसे कुछ एडिक्शन पैटर्न है। तो एडिक्शन पैटर्न किसी के भी घर में किसी भी रूप में आ सकते हैं, लेकिन समझने की बात यह है कि जो बच्चे होते हैं वो सब कुछ एक स्पॉन्ज की तरह अपने अगल बगल के लोगों से सोक कर लेते हैं। उसमें कुछ अच्छी बातें भी हो सकती हैं और कुछ में कुछ गलत बातें भी हो सकती हैं। जैसे कि मैंने अभी बोला कि अगर मान लो आप में, आपके फैमिली में किसी को ओवर शेयरिंग की बहुत गंदी आदत है, वो इतनी ओवर शेयरिंग करते हैं तो ऑब्वियसली वो बच्चे से भी ओवर शेयरिंग करते हैं, बच्चे को भी देखते कि शुरू हो जाते हैं, आज मेरे साथ ऐसे हुआ, आज मेरे साथ ऐसे हुआ, ऑफिस में बड़े बुरे लोग रहते हैं, दुनिया ऐसी है, ज़माना ख़राब है, किसी पे भरोसा ही नहीं कर सकते, समथिंग समथिंग this से, और अपनी पूरी एक लंबी सी कहानी उस छोटे से बच्चे के आगे सुना दी, रो रो के, कई बार सर पीट पीट के। तो जो बच्चा है वो एक हैप्पी गो लकी बच्चा एकदम से शॉक में आ जाता है, उसको समझ नहीं आता, ठीक है। जब पेरेंट्स हद से ज़्यादा ओवर शेयरिंग करते हैं बच्चों के आगे, हद से ज़्यादा अपना दुख शेयर करते हैं, हद से ज़्यादा दूसरों की बुराई करते हैं, तो इससे प्रोग्रामिंग तो होती है, चलो एक पॉइंट है, लेकिन सबसे बड़ी प्रॉब्लम जो है वो ये है कि बच्चे का संसार उसके माता पिता होते हैं, छोटे बच्चे का। अब जैसे वो बड़े हो जाते हैं फिर वो अपनी दुनिया खुद बनाते हैं, राइट। तो वो अपने पेरेंट्स को इतना प्यार करता है, स्पेशली अगर एक एम्पैथेटिक चाइल्ड होगा, एक इनर वर्क करने वाला बच्चा है, अपनी दुनिया में खुश रहने वाला बच्चा है, एक स्टार सीड एनर्जी है उसके अंदर, या ट्विन फ्लेम एनर्जी है उसके अंदर, या वो लाइट वर्कर है, वो मिशन डूअर बन के पैदा हुआ है, उसकी हाई वाइब्रेशन है, उसका डीएनए बहुत स्ट्रांग है, उसका डीएनए बाय गॉड्स ग्रेस अलग है मान लो, तो उसके अंदर एम्पैथी और कंपैशन भी ज़्यादा होता है। उस एम्पैथी और कंपैशन की वजह से जब वो अपने माता पिता को सारा टाइम रोते पिटते, लड़ते झगड़ते, दुखी होते, चुगली करते, गॉसिप करते, ये बुरा ये भला, ये सब करते हुए चलते हैं, देखते हैं, तो वो अपने माता पिता से कभी अपना दुख शेयर ही नहीं कर पाते। और इसीलिए कई दफ़ा ऐसे बच्चे मोलेस्ट हो जाते हैं, कई दफ़े ऐसे बच्चों को बुली किया जाता है, कई दफ़े ऐसे बच्चों को फिज़िकल अब्यूज़ से गुजरना पड़ता है, या बहुत सी ऐसी कुरीतियों से गुजरना पड़ता है जो वो बिल्कुल चाहते हैं अपने पेरेंट्स को जाके बताना। वो किसको बताएं, उनको भी तो किसी से बात करनी ना, उनको भी तो कोई फ्रेंड चाहिए या कोई ऐसा चाहिए इंटेलिजेंट व्यक्ति जिसको वो जाके वो बात बताएं। तो वो जिसको बता रहे हैं अगर वो उन बच्चों को सही से हैंडल नहीं कर पाते, नहीं समझा पाते, तो इससे फिर बच्चा तब फिर और प्रोग्राम हो जाता है, ठीक है। तो पहला पॉइंट तो यही है, अगर उस बच्चे के साथ कुछ बुरा होगा बाहर की दुनिया में तो वो अपने पेरेंट्स को आके कभी नहीं बता पाएगा, क्योंकि उसका डर ये नहीं कि उसको पेरेंट्स क्या कहेंगे, उसका डर ये है कि कहीं इस बात से मेरे माता पिता और दुखी ना हो जाएं। ये उस बच्चे का कंपैशनेट नेचर है, उसकी एम्पैथी फैक्टर है, उसका अच्छा दिल है, अच्छा मन है, उसके अंदर इतना ज़्यादा केयर और कंसर्न है कि वो अपने एडल्ट्स को भी दुखी नहीं देख सकता। कई बार तो ऐसा भी होता है कि बच्चे बहुत ही अब्यूज्ड एनवायरनमेंट में होते हैं, कुछ बच्चे ऐसे पैदा हुए होते हैं, इतना ज़्यादा अब्यूज़ देखने के बाद भी वो किसी के आगे अपना मुंह नहीं खोलते, सहते रहते हैं, सहते रहते हैं, सहते रहते हैं, तब तक सहते हैं जब तक सह नहीं पाते और फिर आगे बढ़ जाते हैं। अब एक और पॉइंट मैं आपको इसी वक्त बता देती हूँ, इससे पहले आपके मन में बहुत ज़्यादा बिटरनेस पैदा हो जाए, कि आपने खुद ये टेम्पलेट चूज़ किया है, ठीक है। और अगर आप बाकी लोगों को देखते हैं जिनके पास इनर वर्क की कोई भावना नहीं है, जिनके पास इनर वर्क का वरदान ही नहीं है, तो आप इस बात को समझिए कि आप कितने भाग्यशाली हैं। ज़्यादातर लोग जो इस तरह के टेम्पलेट्स में पैदा होते हैं वो सिर्फ अपने कर्मों का भुगतान करने के लिए पैदा हुए हैं, यानी कि पिछले जन्म में कोई पाप किए थे उन्होंने या कुछ गलत काम किए थे उन्होंने, या फिर कोई ऐसा लेसन है जो उनको सीखना है, इस वजह से प्रारब्ध के कारण वो उस सिचुएशन में पैदा हुए हैं। लेकिन आप देखिए कितने सौभाग्यशाली हो कि आप पैदा हुए ऐसी सिचुएशंस में, इतना ज़्यादा आपने टॉर्चर भी झेला, उसके बावजूद आपके अंदर ये ज्योति जगी है कि यार मुझे अपनी लाइफ को बदलना है। कई ऐसे लोग होते हैं जिनके साथ ऐसा नहीं होता। देखो अपने चारों तरफ, पूरी की पूरी दुनिया को देखो, पूरी की पूरी दुनिया त्राही त्राही कर रही है। नानक दुखिया सब संसार, सुखिया वही जिस नाम आधार। जिसने नाम का आधार ले लिया वही सुखिया है, जिसने राम नाम जपना शुरू कर दिया। ये नानक जी के वर्ड्स है, गुरु नानक जी के। ये जो बेस्ट फ्रेंड से आपको धोखा मिलता है ना, ये कहीं ना कहीं इस वजह से भी मिलता है क्योंकि आपके जो पेरेंट्स है या जो आपकी फैमिली है या जो आपके केयर गिवर्स हैं, कई जगह पे दादा दादी का भी बहुत ज़्यादा रोल होता है बच्चों को पालने में, ग्रैंड पेरेंट्स का होता है जहाँ जिनकी जॉइंट फैमिली रही होती है बचपन में, या अभी कोई और लोग भी होते हैं, अंकल आंटी, मौसा मौसी, चाचा चाची, कोई ना कोई बड़े इन्फ्लुएंस कर रहे होते हैं। जैसे इंस्टाग्राम पे इन्फ्लुएंसर्स है ना, वैसे आपकी लाइफ में भी बचपन में काफ़ी लोग इन्फ्लुएंसर्स थे। तो आप उनको देखते हैं, उनसे सीखते हैं और उनकी भी बातों को समझते हैं, और आप देखते हैं कि यार ये हमेशा अपने दोस्तों की बुराई कर रहे हैं या उनके फ्रेंड्स हमेशा ऐसे बने जो बुरे हैं, गलत हैं। जिन केसेस में अब्यूज़ होता है, जिसमें फैमिली फ्रेंड्स ही आके अब्यूज़ करते हैं बच्चों को या रिश्तेदार आके अब्यूज़ करते हैं बच्चों को, वो बच्चों का सोचो क्या हाल होता होगा। एक तो घर में आने वाले लोग, घर के अंदर आने वाले लोग, उनके पास दिन रात एक्सेस है। बच्चा तो टॉर्चर में जीता होगा, टॉर्चर में उसका एक एक दिन, जब जब वो व्यक्ति घर में आता होगा जो उसे अब्यूज़ कर रहा है, तब तब बच्चे के अंदर ऐसी भावना आ जाती होगी कि वो कहाँ जाए, क्योंकि वो अपने ही घर में सेफ नहीं है, अपने ही माता पिता की छत्र छाया में वो सेफ नहीं है, तो वो कहाँ जाए। बाहर जाएगा क्योंकि उसकी एनर्जी ऐसी होगी, बाहर भी उसे ऐसे लोग मिलेंगे। भाई जैसी हमारी एनर्जी होती है ना, चाहे फिर हम रोड पे चल रहे हो चाहे हम घर में बैठे हो, हमें वैसे ही लोग मिलते हैं हर जगह पे, ठीक है। लेकिन बहुत इंपॉर्टेंट है उस भावना का होना, सरेंडर का होना, जिसकी वजह से आप इनर वर्क करोगे। कई दफ़े मैंने देखा है कुछ लोग ऐसे होते हैं, अच्छी खासी थेरेपी चल रही होती है, किसी ना किसी साइकोलॉजिस्ट के चक्कर लगा लगाने लग जाते हैं, या किसी ना किसी और, एक जगह नहीं जा रहे होते, दस दस जगह जा रहे होते हैं, दस दस जगह से दस दस बातें सुनते हैं और फिर अपनी थेरेपी ख़राब करने लग जाते हैं और फिर कहते हैं कि नहीं मैं तो अब ऐसा नहीं करूँगा, ऐसा नहीं करूँगा। और कभी-कभी वो एक ऐसे पॉइंट पे आके ये करते हैं जैसे उनकी थेरेपी जस्ट ख़त्म होने वाली है, बिल्कुल एक एक बढ़िया बढ़िया सा स्पेस मिला है जहाँ बिल्डअप होने वाला है। इसीलिए तो मैं अपनी थेरेपीज़ में लोगों को ब्रेक देती हूँ। ज़्यादातर मेरे स्टूडेंट्स इसी बात से खुश हैं क्योंकि उन्हें बीच बीच में ब्रेक्स मिलते रहते हैं। ये नहीं है कि इतने पैसे पे किए तो अब उसी टाइम, मतलब अगर आपने एक सेशन का इतना एक्स अमाउंट दिया है तो अब आपके सातों सेशंस में आज ही कर देती हूँ या हर एक दिन करती हूँ, हफ्ते में करती रहती हूँ और ख़त्म निपटा लो, ऐसा नहीं है।
क्योंकि जैसे ही कोई एक चीज़ को हम हील करते हैं तो दूसरी जगह से दूसरी चीज़ अपना सर उठाती है, ठीक है। और ऐसे ही एक एक करके प्याज को जैसे छिला जाता है ना, वैसे हम लेयर बाय लेयर थेरेपी करते हैं। सो, इस चैनलिंग में मुझे ये बताया जा रहा है कि जब आपके साथ बचपन में इस तरह की चीज़ें हो रही थी तो आपने अपने दोस्तों से कटना इस वजह से भी शुरू कर दिया, या आप कह सकते हो कि एनर्जी आपकी ऐसी हो गई कि फ्रेंडशिप नहीं हो पाती थी, क्योंकि घर में ही जो लोग आ रहे थे वो आपको बिट्रे कर रहे थे, या तो आपके पेरेंट्स आपको पूरी तरह से सुन नहीं पा रहे थे या आप उनके पास जा नहीं पा रहे थे। सो, जिसकी भी मैं चैनलिंग कर रही हूँ, आपने काफ़ी समय तक mistrust, sadness, depression, social anxiety और एक सेल्फ ब्लेम के एटीट्यूड, एक फीलिंग को भी काफ़ी दिनों तक झेला है या सहा है, विड्रॉल भी हुआ है आपको दुनिया से, क्योंकि आपने जब जब दोस्त बनाए तब तब आपको किसी ना किसी रूप में, किसी ना किसी कारण से आपके साथ उन लोगों ने इतना बुरा किया। मुझे दिखाया जा रहा है कि आपके बारे में गलत मलत बातें बोली गई, आपके बारे में झूठ फैलाया गया। अगर आप किसी ग्रुप में गए, मान लीजिए आपका कोई बड़ा ग्रुप बना और उसमें आपको अधिकतर लोग पसंद करते हैं, स्पेशली ऑपोजिट सेक्स के, तो वो जो लड़कियां हैं उस ग्रुप में वो सब आपसे जलने लग जाएंगी, वो आपके बारे में गॉसिप करेंगी, गलत मलत बोलेंगी। ये सब तो आपके साथ तब हो रहा था जब आप अपने पार्टी फेज़ में थे या बहुत लोगों से मिलते थे। एक जो बचपन का फेज़ था, स्कूल फेज़ था, कॉलेज फेज़ था, उसमें भी आपके साथ ऐसी कुछ घटनाएं घटी कि जब भी आपने किसी को अपना बेस्ट फ्रेंड बनाया तो ये जो बेस्ट फ्रेंड शब्द है ना, एक समय के बाद आपको इस बेस्ट फ्रेंड शब्द से ही ट्रिगर होने लग गया। आपने लोगों को अपना बेस्ट फ्रेंड बनाना ही, बोलना ही छोड़ दिया। आपके दिमाग में ऐसे फीलिंग्स आने लगे कि जिसको भी मैं बेस्ट फ्रेंड बोल देता हूँ या बोल देती हूँ, वो तो भैया मेरे जी का जंजाल बन जाते हैं, मेरे दुख का कारण बन जाते हैं, मेरी इंसल्ट कराने में ही लग जाते हैं टोटली। इनमें से कुछ दोस्त आपके ऐसे बने थे, जैसे मान लीजिए आप टीन एज में आ गए, प्यूबर्टी में आ गए, थोड़े से बड़े हो गए। अब आपके अंदर तो शुरू से ही भक्त, एक डिवोटी, एक ऐसा इंसान था जिसको कि हमेशा से आ, कुछ ना कुछ इंटरेस्ट था एसोटेरिक वर्ल्ड में, सुपर नेचुरल में। हो सकता है आप अपने मास्टर से पहले से ही जुड़े हुए थे, बचपन से ही जुड़े हुए थे, और हो सकता है बचपन के वो जो दिन थे, जो डिफ़िकल्ट दिन थे, वो कैसे कैसे आपने उन्हीं की वजह से काटे। आप क्योंकि भगवान से इतना ज़्यादा इंटीग्रेटेड थे, सोर्स इंटीग्रेशन आपका इतना स्ट्रांग था, कुछ ना कुछ आप करते थे, या आप सत्संग में जाते थे, कीर्तन में जाते थे, कहीं भजन गाते थे या भजन सुनते थे बैठ के, या फिर नाम जपते थे, कोई ना कोई ऐसी एक्टिविटी आप हंड्रेड परसेंट मैं श्योर हूँ, मुझे बताया जा रहा है कि आप बचपन में करते थे, जिसकी वजह से आप बहुत ज़्यादा प्रोटेक्टेड रहे हो। ये शायद आपको अब रियलाइज़ हो रहा होगा, स्पेशली आज ये चैनलिंग सुन के तो बिल्कुल ही रियलाइज़ हो जाएगा। फिर जैसे ही आप प्यूबर्टी में आए, टीनेजर बने, कॉलेज गए, स्कूल गए, मतलब हाई स्कूल गए, तो आपके कुछ ऐसे दोस्त बने जिनकी नेचर तो मतलब बाहर से तो वो दिखाते थे बहुत अच्छे हैं, लेकिन जैसे कह सकते हैं जिनमें बुरी आदतें बहुत थीं, जिनकी बुरी आदतें इतनी थी, और आपको जब वो देखते थे तो उनको एक ऐसा लगता था कि यार इस इंसान को मैं दुख कैसे दूँ, पर वो आपको ऐसा दिखाते नहीं थे क्योंकि आपने भी सीखना है, लेसन सीखने हैं। एक तो आपकी पर्सनालिटी इतनी सोशल, इतनी फ्रेंडली है, इतनी अच्छी आपकी प्लीजिंग पर्सनालिटी है कि आपके पास लोग आकर्षित होके आते ही हैं। और ये बात ये लोग जानते थे, जो भी आपके सो कॉल्ड बेस्टीज़ थे, इनको पता था कि अगर आप ग्रुप में होगे या आप या आप उस माहौल में होगे तो लोग खिंचे हुए चले आएंगे। जैसे मान लो उनको पार्टी करने जाना है तो वो आपको ज़रूर ले जाएंगे क्योंकि उनको पता है कि आप लोगों को अपनी तरफ अट्रैक्ट करोगे या फिर उस ग्रुप की जो शोभा है उसे बढ़ाओगे। अपनी पर्सनालिटी से, अपनी लुक से, अपने बात करने के तरीके से लोग आपको देखेंगे तो वो आपको देखेंगे तो उनको भी देखेंगे। उस वक्त तो वो एक साइड किक की तरह बिहेव करते हैं आपके आगे पीछे, लेकिन धीरे धीरे उस साइड किक को क्या करना है, आपका भी वो बनना है, बॉस बनना है, ठीक है। तो जैसे जैसे आपके पास लोग आते जाएंगे जो आपसे प्रभावित होंगे, आपसे आकर्षित होंगे, आपकी नेचर से आकर्षित होंगे, आपकी लुक से, आपको एम्पथाइज करना बहुत आता है, आप अनजान लोगों से भी आराम से बैठ के बातें कर सकते हो, आप में वो गुण है। तो उस एज में ये वाला जो गुण है ये बड़ा काम भी आता है और इस तरह के लोगों को आपसे जलन भी क्रिएट होती। तो जो इस तरह के मित्र हैं, जो ये सेल्फिश और जलने वाले जलनखोर मित्र थे आपके, इनको लगता था कि यार सारे लोग इसी से चिपके पड़े हैं, सब लोग इसी की वाहवाही कर रहे हैं, सब इसी के दीवाने हो रहे हैं, लड़का या लड़की दोनों के केस में ये अप्लाइड होता है। तो फिर वो अपना मैनिपुलेशन करते थे ताकि वो सारे लोग जो मधुमक्खी की तरह आप पे अट्रैक्ट हो रहे हैं वो सब उन पे अट्रैक्ट हो जाएं। और वो करते थे आपको नीचा गिरा के, जितना ज़्यादा नीचा गिराएंगे उतना अच्छा, जितना ज़्यादा गंदा बोलेंगे उतना अच्छा। उन्होंने आपको बहुत सी बुरी आदतें यानी कि बैड हैबिट्स भी प्रदान करी। और इसीलिए मैं कह रही हूँ कि आप किसी को भी ब्लेम मत करो। मैं बताती हूँ क्यों, उसका पॉइंट अब आने वाला है। आप किसी को भी ब्लेम मत करो क्योंकि चाहे वो बचपन के वो लोग हों जो फैमिली मेम्बर्स के साथ घूमते फिरते थे और आपको तंग कर रहे थे। मैं आपको एक बात बताती हूँ, आज मुझे एकदम से याद आई है। उस वक्त मैं कुछ सोलह सत्रह साल की रही होंगी, मुझे याद है, और मैं मॉल्स में प्रमोशन करती थी, प्रमोशनल जॉब्स जैसे होती है ना, दो तीन दिन की कोई, पहले ये सब बहुत होता था, आजकल इतना नहीं होता, या आजकल होता भी होगा तो मुझे नहीं पता। लेकिन जैसे मेरे कुछ बहुत बुरे दोस्त बने थे जिनकी बहुत गंदी हैबिट्स थी, वैसे ही सेम समय पे मेरे भी बहुत अच्छे दोस्त बने थे। उनको देख के मैंने बहुत कुछ सीखा, उनको देख के मैं बहुत कम उम्र में काम करने लग गई। एक लड़की हुआ करती थी मेरे हॉस्टल में, जो कि मुझे याद है उसको कुछ प्रॉब्लम हुई थी, उसको पैरों की दिक्कत थी, उसका चलना फिरना थोड़ा डिफ़िकल्ट था, बट अपनी मन की शक्ति से उसने, जो लड़की जिसके लिए डॉक्टर ने ये कहा था कि वो चल फिर नहीं पाएगी कभी, उस लड़की ने खड़े होके सब कुछ करके, वो पार्ट टाइम जॉब्स बहुत करती थी। वो सीनियर थी मेरी, तो पोस्ट ग्रेजुएशन वो कर रही थी और मैं उसके साथ हैंग आउट करती थी क्योंकि वो भी मीडिया से थी, तो अच्छा लगता था उसके साथ हैंग आउट करना, उससे बातें करना, वो बड़ी पॉजिटिव बातें करती थी। फिर उसने मुझे बताया कि मैं तो ऐसे पार्ट टाइम जॉब्स करती हूँ और मैं अपने पेरेंट्स को सपोर्ट करती हूँ, मुझे इंडिपेंडेंट रहना पसंद है, मुझे किसी से कुछ लेना पसंद नहीं है। तो इन बातों ने मेरे पे एक बड़ा अच्छा प्रभाव डाला।
तो मैंने कहा ठीक है, मैं भी आपके साथ चला करूँगी, आपको जहाँ जहाँ जाना है, जब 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 आप जाओगे प्रमोशन करने, इवेंट्स करने, कुछ भी करने, मुझे भी ले जाना। बोले ठीक है, ले चलेंगे। तो मैं अपने से बड़ी उम्र की उन सारी लड़कियों के साथ घूमने लग गई जो मुझे एक छोटी बहन की तरह ट्रीट करने लग गई या मेरे साथ हैंग आउट करने लग गई, तो थोड़ा मुझे कंफर्ट फील होता था। ये बात मैं आपको इसलिए बता रही हूँ कि ये दो बातें मुझे याद आईं। फिर मैं जब मॉल में वहाँ पे खड़ी थी, मुझे अभी भी याद है कि मैं खड़ी थी और मेरे सामने काफ़ी सारे लोग थे। तो मेरे सामने एक फैमिली बैठी हुई थी, मतलब एकदम सामने नहीं थी, थोड़ा डिस्टेंस था और काफ़ी सारे लोग थे, ऐसा नहीं था कि कुछ लोग थे। वो जैसे आउटिंग करने आते हैं ना एक परिवार के ग्रुप के लोग मिलके, वैसे एक परिवार है और उसमें आंटी हैं, अंकल हैं, लोग हैं, बच्चे हैं और एक टीनेजर लड़की थी। एक टीनेजर लड़की थी और उसके साथ एक अधेड़ उम्र का व्यक्ति था। और इस अधेड़ उम्र के व्यक्ति ने सबके सामने, मतलब सारे बैठे हुए हैं पर कोई ऑब्वियसली ध्यान नहीं दे रहा, सबका ध्यान इधर उधर बातों में है। उसने उस बच्ची को बड़े प्यार से पकड़ा हुआ है इस तरीके से आगे से, लेकिन मैंने देखा कि जो उसके हैंड्स थे वो बार बार उस लड़की के फ्रंट एरिया को ऐसे ऐसे ऊपर नीचे रब कर रहे थे। दोस्तों उस वक्त उस लड़की के, यानी कि उस बच्ची के चेहरे पे जो डिस्कम्फर्ट था वो बहुत ज़्यादा एविडेंट था, इतना ज़्यादा एविडेंट था, मगर किसी को आसपास, ना माँ को, ना भाई को, ना बाप को, क्योंकि वो जो व्यक्ति था वो एक अधेड़ उम्र का व्यक्ति था, वो कोई भी हो सकता था, चाचा, मामा, ताऊ, कोई फैमिली फ्रेंड, इवन फादर भी। मैं इसी उधेड़बुन में थी कि किसी ने मुझे पीछे से आवाज़ दी और क्योंकि मैं वहाँ पे कोई जॉब कर रही थी, हम लोग कोई प्रमोशनल कैंपेन कर रहे थे, तो मुझे वहाँ से जाना पड़ा। मैं चली गई। उसके बाद थोड़ी देर बाद मैं वापस गई उसी जगह पे। तो आप ये लगा लीजिए कि मैं यहाँ थी, अगर ये डोर है, मैं डोर की तरफ खड़ी थी, तो मेरे सामने एक बड़ा सा प्लेटफॉर्म था, उस प्लेटफॉर्म पे एक बड़ा राउंड सा पिलर था, उस पिलर के चारों तरफ लोग थे, लोग वहाँ फ़ोटोज़ खिंचवाते थे, बैठते थे, बातें करते थे, वो बड़ा ही पॉपुलर स्पॉट था उस टाइम पे। तो जब ये चीज़ मैंने अपनी आंखों से देखी तो भगवान शायद उस वक्त मुझे कुछ दिखाना चाह रहे थे। और आज की डेट में मुझे ऐसा लगता है, पिछले कुछ सालों से जो मैंने अपनी लाइफ को टोटली डेडिकेट कर दिया इस पाथ पे, तो मुझे लगता है कि ये सब कितना ज़्यादा प्रेवलेंट है, ये सारी चीज़ें कितनी ज़्यादा प्रेवलेंट है। जो मेन पॉइंट था वो यही था कि वो व्यक्ति जो उसको मोलेस्ट कर रहा था, उसको अब्यूज़ कर रहा था, वो दिन दहाड़े खुले आम ओपन स्पेस में, मतलब ये भी नहीं कि घर के अंदर, पूरी दुनिया के सामने वो ये चीज़ कर रहा था, इतनी ओपनली। पर वो बच्ची बोल नहीं पा रही थी, वो बच्ची कुछ कह नहीं पा रही थी, क्योंकि वो एनर्जी ऐसी थी। हो सकता है कि अगर उसी वक्त वो बच्ची बोलती, चिल्लाती, कुछ होता, लेकिन वो उसने क्यों नहीं बोला? क्योंकि वो एक अपना ही इंसान रहा होगा जिसने उसके साथ ऐसा किया।
फिर जब ऐसे बच्चे दुनिया में बाहर जाते हैं तो उनके कैसे दोस्त बनेंगे आप सोचिए, जिनके घर में ही ऐसी प्रोग्रामिंग हो रही, घर में ही ऐसी एनर्जी मिल रही उन्हें, वो बच्चे बाहर जाके अच्छे दोस्त कैसे बनाएंगे? बाहर भी उनको किसी ना किसी रूप में ऐसे ही दोस्त, ऐसे ही लोग मिलते हैं जिनकी बुरी आदतें होती है, बैड कंपनी होती है, जो उन बच्चों के साथ बहुत गलत करते हैं। यानी कि एज अ एडल्ट, जब वो एडल्ट बन जाते हैं तो उनके ऐसे दोस्त होते हैं, उनके ऐसे रिलेशनशिप बनते हैं जिसमें सिर्फ लस्ट ही नंबर वन होता है, या उनको यूज़ करना या पैसा। वो ऐसे दोस्त बनाते हैं जो उन्हें सिर्फ एटीएम मशीन की तरह ट्रीट करते हैं, बाहर ले जाएंगे, घुमाएंगे फिराएंगे, पब्स ले जाएंगे, डिस्कोथेक ले जाएंगे और एक चवन्नी का ढेले का बिल नहीं पे करेंगे, सब कुछ उनसे ही पे करवाएंगे। और ये बेचारे भोले भाले मासूम, जिनको अभी तक ये पता ही नहीं है कि उनके अंदर क्या गुण है, क्या प्रतिभा है, क्या क्वालिटी है। अगर उनको ये पता भी होगा ना कि उनके अंदर ये टैलेंट है, ये गुण है, ये प्रतिभा है, ये रूप है, जो भी है, उनको वो दिखाई नहीं देता उस वक्त। उनको तो बस ये लगता है कि चलो कोई मुझसे बात कर रहा है, कोई मेरे साथ बैठा है, कोई मेरे साथ हैंग आउट कर रहा है, ये ज़रूर मेरा वेल विशर होगा या वेल विशर होगी, ठीक है। तो चैनलिंग में ये एक हैवी एनर्जी थी जो मुझे आप लोगों से शेयर करनी थी, ताकि कहीं ना कहीं आप लोग भी अपने बचपन में जाएं, उन चीज़ों को फेस करें, क्योंकि फियर को हमेशा फेस करना चाहिए, अपने पेन को फेस करना चाहिए। जब आप अपने पेन को फेस करते हो तभी आपको उसका असली रूप नज़र आता है कि वो असलियत में है क्या चीज़। इन सारी चीज़ों की वजह से, भले ही वो बचपन में की गई बुलिंग हो या फिर वो बड़े होके ख़राब रिलेशनशिप्स की वजह से हो, या फिर वो बीच का फ़ेज़ हो जब आप टोटली लॉस थे, बैड कंपनी में थे, कुसंगति में थे, आपको बचाया किसने? आपको बचाया पॉजिटिव एनर्जी ने, आपको बचाया आपके मास्टर्स ने, आपको उन सारे गलियारों से निकालते हुए भगवान लेकर आए। ना आपके साथ इतना बुरा किया कि बिल्कुल ही बुरा भी नहीं हुआ, बहुत ज़्यादा गंदा भी होता है लोगों के साथ, बहुत ज़्यादा बुरा भी होता है लोगों के साथ। और मैं आपसे कहना चाहती हूँ, आपको कोई भी आध्यात्मिक प्रॉब्लम हो, कई दफ़े लोगों को इस बात से भी बहुत प्रॉब्लम होती है कि इस धरती में ये हो क्या रहा है, तो आप personal session लीजिए, आप Counseling लीजिए, आपको Counseling की ज़रूरत है, आपको हैंड होल्डिंग की अगर ज़रूरत है तो आप दुनिया भर में शॉपिंग करके इधर उधर जाके जो हम पैसे इन्वेस्ट करते हैं उससे तो अच्छा हम अपनी, अपनी Therapy में अपने ऊपर खर्चा करें। और आप मुझसे पूछोगे कि फिर आप क्या करते हो, तो मैं आपको आज बता देती हूँ कि मैं ब्रांडेड कपड़े नहीं पहनती, मैं ब्रांडेड चीज़ें नहीं खरीदती। जहाँ भी ब्रांडेड चीज़ें होती हैं मैं वहाँ से दूर चली जाती हूँ। कभी-कभी लोगों के साथ जाना अलग बात है, कहीं मॉल वॉल में बैठ गए, वैसे तो मुझे मॉल भी बिल्कुल पसंद नहीं है। मॉल्स में भी मैं बहुत रेयरली, अगर मेरे घर वाले मुझे खींच खींच के ले जाएं या कोई मुझे कहे कि चलो वहाँ पे कोई मूवी लगी है, कोई बहुत अच्छी मूवी है, कोई बहुत ऐसी चीज़ जिसके वो ख़ास तौर से कोई हॉरर मूवी होनी चाहिए या कोई ऐसी मूवी होनी चाहिए जिसमें कुछ बात हो, मतलब जिसको देख के, और मुझे पता है उस मूवी को भी आप यकीन नहीं मानेंगे, उसको भी देख के मैं अपनी स्पिरिचुअल तरीके से उसे रिव्यू और बाइफरगेट करती हूँ।
तो कुछ ऐसा होना चाहिए मतलब कि मेरे से प्लान नहीं होता ये सब, अपने आप प्लान होता है। और जो चीज़ मैं अब आपको बताने वाली हूँ आज, इस चीज़ से आपका भी फ़ायदा होगा क्योंकि मेरा भी हुआ है। हम लोग, हम जैसे जितने भी लोग हैं जो इनर वर्क कर रहे हैं, आंतरिक कार्य कर रहे हैं, हमारी जितनी भी इनकम है, इसमें से मैक्सिमम अमाउंट जो भी हम कमाते हैं, वो हमारे मिशन में जानी चाहिए। क्योंकि मैं मिशन वर्क में हूँ बहुत सालों से तो मुझे ऐसे भी लोग मिलते हैं जिनके एन हैं, जिनके ट्रस्ट है, फंड्स हैं, कुछ कुछ हैं, वो करते रहते हैं। लेकिन वो साथ में जॉब भी करते हैं, लेकिन वो साथ में सब कुछ करते हैं मतलब लाइफ भी अच्छी जीते हैं, अच्छी लाइफस्टाइल है, वो पार्टी भी करते हैं, वो ड्रिंक भी कर रहे हैं, वो स्मोक भी कर रहे हैं। I am not unhappy कि वो मिशन वर्क नहीं कर, मिशन वर्क कर रहे हैं उसको फिर हम मिशन वर्क नहीं कहते, क्योंकि मैंने अपने मास्टर से बात पूछी और जो ये कृपा होती है ना, इसका पता कैसे चलता है? जो एक्चुअली में कृपा आपके ऊपर ग्रेस, इंग्लिश में बोलें तो बड़ा सुंदर लगता है ना, ग्रेस, बट हिंदी में भी उतना ही मीनिंग वही है और बात वही है, कृपा। बस हमारी कंट्री में कुछ गॉडमैन्स ने, कुछ बहुत मतलबी लोगों ने इन सारे ब्यूटीफुल शब्दों को मिस यूज़ करके खुद को भगवान बनाने की कोशिश की, पर आज वो कहाँ है, देख ही रही है दुनिया। मैं ये नहीं कहती कि अच्छे लोग लोगों के साथ बुरा नहीं होता, अच्छों के साथ भी होता है। यही तो ये प्लानट है, ये प्लानट ऐसी माया है, इसमें अच्छों के साथ भी बुरा होता है, बुरों के साथ भी बुरा हो रहा है, बुरा तो सबके साथ हो ही रहा है किसी ना किसी लेवल पे, राइट। इसीलिए जो ये सारा कर्मा आपने कलेक्ट किया है, इसको न्यूट्रलाइज करना ज़रूरी है। कई लोग ऐसा बोलते कि I only want to do good deeds, वो भी गलत है, क्योंकि आपको क्या पता गुड क्या और बैड क्या है। तो आप कहोगे फिर क्या करें, गुड भी ना करें, बैड भी ना करें, चलो बैड तो करना ही चाहिए, गुड भी ना करें तो करे क्या? आप करिए, लेकिन आप ये नहीं बोलिए कि ये मैंने किया है, तब आपका जो डीड है वो टोटली न्यूट्रलाइज हो जाता है। अगर आप ये कहते कि ये मैंने नहीं किया, ये मेरे मास्टर्स ने किया है, ये सोर्स ने किया है, ये सब कुछ उनका किया हुआ है, तो आपने भी जो किया और जो कहा बातों बातों में, क्योंकि कहना पड़ता है कभी कभी, ये लैंग्वेज ही ऐसी है, भाषा ही ऐसी है। इंसान इतना बोलते हैं, जानवर पशु पक्षी पेड़ कुछ भी नहीं बोलते, फिर भी वो कितने कितनी बातें हमें कह देते हैं बिना बोले, और इंसान को इतना सब कुछ बोलना पड़ता है। ये तो मैं, मेरा, मुझे, ये कहना ही पड़ता है, यहाँ पे ऐसे बात करनी पड़ती है। तो अगर मैं कहती हूँ कि मैं ये चैनलिंग्स कर रही हूँ, आई डू दिस चैनल, ये मेरा यूट्यूब चैनल है, I am getting the download, तो वो सिर्फ व्यवहार के लिए है, व्यवहार के लिए कि मैं आपसे बात करती हूँ। एक्चुअली में तो मुझे कहना चाहिए कि आप खुद से ही बात कर रहे हो, आप मुझसे बात नहीं कर रहे, या शायद मैं भी खुद से ही बात कर रही हूँ, है ना। लेकिन करवाने वाले एक्चुअली में सोर्स और मास्टर्स ही होते हैं, क्योंकि हम लोग बहुत असमर्थ हैं, हम कुछ नहीं कर सकते। और जो लोग आपको लगता है बहुत कुछ कर रहे हैं, बहुत महान हैं, बहुत वेल्दी हैं, बहुत सक्सेसफुल है, ये भी उनके पिछले जन्मों के कोई संचित कर्म होते हैं, कोई ऐसे कर्म होते हैं जिनकी वजह से उनको ये धन की प्राप्ति हो रही है या ऐश्वर्य की प्राप्ति हो रही है, पॉपुलैरिटी मिल रही है, पर वो भी भूल जाते हैं, फिर भगवान की तरह खड़े हो जाते हैं, फिर वो खुद को भगवान कहने लग जाते हैं।
हर चीज़ में एक बैलेंस है। हम ये भी कहते हैं कि आप ये कहिए कि आप में गॉड हैं, आप में गॉड हैं, मुझमें गॉड हैं, आप गॉड हैं और आप गॉडेस हैं, लेकिन ये अहंकार में कहने वाली चीज़ नहीं है। I think आपको मेरा पॉइंट अब समझ आ गया होगा कि मैं क्या कहना चाह रही हूँ। सिमिलरली पैसे भी कमाना ज़रूरी है, अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी पूरा करना भी ज़रूरी है, अपनी लाइबिलिटीज़ को कंप्लीट करना भी ज़रूरी है, लेकिन आपकी इनकम का मैक्सिमम हिस्सा किसी ना किसी अच्छे काम में, किसी ना किसी मिशन में, किसी ना किसी प्रोजेक्ट में जिससे दूसरों का फ़ायदा हो, उसी में खर्च होना चाहिए। तब जाके आपका जो कर्मा है वो न्यूट्रलाइज हो जाता है। तो ऊपर वाला आपका ध्यान रखेगा, क्योंकि अगर आप किसी की रोटी की चिंता कर रहे हो, आप किसी की दवा दारू की चिंता कर रहे हो, आप किसी को घर बना के दे रहे हो या आप किसी भी तरीके से उन्हें कपड़े पहना रहे हो, तो आपको क्या लगता है भगवान आपको नहीं देंगे? आपको भी देंगे। पर ये जो ईगो की दुनिया है, यहाँ पे जो लोग रहते हैं, अगर आप उनके साथ ज़्यादा उठोगे बैठोगे तो आपको भी मैं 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 करनी पड़ेगी। मैं ये करता हूँ, मैं ये करती हूँ, मैं ये मैं वो, क्योंकि वो मजबूर करते हैं। जितने भी लोग, मैं भी जब ईगो वालों के साथ हैंग आउट करती हूँ बीच बीच में, तो कितनी एनर्जी मेरी वेस्ट होती है, उनकी तारीफ़ करनी पड़ती है भर भर के, थोक के भाव, और सारी मटीरियलिस्टिक तारीफ़ है, कोई आध्यात्मिक बात नहीं है। अगर आप उनके सामने कोई आध्यात्मिक बात उठा दोगे तो वो अपने कान में ऐसे हाथ रख लेंगे या आपको बोलेंगे यार मेरे सामने ये सब मत बोलो। हमारे एक ऐसी जान पहचान में कोई अंकल जी थे, उनके आगे हम ऐसे बोलते थे जय श्री राम या जय जय राम मिलने के बाद, तो कहते थे यार तुम हमारे आगे ये जय जय राम मत बोला करो। तो एक दो बार तो हमने झेल लिया। फिर एक दिन मेरी माता श्री ने ऐसा सुनाया उनको कि भाई आपको क्या प्रॉब्लम हो रही है अगर हम जय जय राम बोल रहे हैं, अगर हम जय श्री राम बोल रहे हैं। कहते जो जय जय राम या जय श्री राम या फिर जय माता दी या वट भगवान के नाम ज़्यादा लेते हैं, वो भगवान के पास चले जाते हैं। तो मैंने कहा ये तो आपकी सोच के ऊपर है, भगवान के पास आप शरीर से भी जा सकते हो और बिना शरीर के भी जा सकते हो। अगर आपको लगता है कि हम भगवान के पास जा रहे हैं तो बहुत अच्छी बात है ये तो फिर you know. लेकिन उनके साथ भी बहुत बुरा हुआ, उनके साथ भी बुरे बुरी चीज़ें हुई हैं, कुछ दिनों बाद ही उनके साथ बहुत बुरा हुआ। लेकिन फिर जब मैं एक बार फिर उनकी शॉप में गई तो मैंने देखा कि उन्होंने भगवान राम के नाम के ही कुछ लॉकेट्स बेचने के लिए रखे हुए थे। तो जब उनको बिजनेस करना है तो उन्होंने उस चीज़ को पकड़ लिया। उनको लगा कि अरे वाह, राम के भक्त तो यहाँ बहुत हैं, राम नाम जपने वाले बहुत लोग हैं, तो चलो इसको मैं बिजनेस पॉइंट ऑफ व्यू से यूटिलाइज कर लेता हूँ। तब उनको बुरा नहीं लगा राम का नाम, लेकिन कोई जप रहा है, कोई कह रहा है, तो वो उसको बार बार डीमोटिवेट करते थे कि मत करो। और मैंने उनको एक बार बोल भी दिया था कि आप में ना बहुत ज़्यादा ईगो है, सिर्फ हरकतें देख के ही पता चल जाता है। जो लोग बहुत ज़्यादा सिगरेट पीते हैं, आप नोटिस कीजिए, जो बहुत ज़्यादा फेमस पॉपुलर होते हैं वो बहुत सिगरेट पीते हैं, या फिर जो बहुत बड़ी बड़ी पोजीशंस में होते हैं उनको बहुत स्मोकिंग करनी होती है हमेशा, हर थोड़ी थोड़ी देर में। कईयों के लिए बुरा लगता है क्योंकि कहीं वैसे तो अच्छे होते हैं दिल के, वैसे दिल के बहुत साफ होते हैं, पर इतनी बुरी आदतों में फंसे हुए होते हैं, इतनी बुरी चीज़ों में फंसे हुए होते हैं, इतनी चीज़ों में उनका रुझान होता है और सिर्फ और सिर्फ दूसरों के साथ फिट इन करने के लिए, समाज के साथ फिट इन करने के लिए, उनके लिए मुझे बहुत बुरा लगता है कि भाई मुझे लोग एक्सेप्ट ही नहीं करेंगे कि अगर मैंने ये सारी एक्टिविटीज़ नहीं करी तो। और मेरे पास बताने के लिए इतनी बातें हैं, जैसा मैंने कहा I can do a two three hour session also, लेकिन कुछ मेरी भी मजबूरियां हैं शायद। तो दोस्तों अब कुछ अच्छी चीज़ें भी हुई आपके साथ, मैं बताती हूँ। ये जो लोनलीनेस है, ये जो आइसोलेशन आपको मिली जिसकी वजह से आप क्लोज फ्रेंडशिप नहीं फॉर्म कर पाए, ये जो mistrust, sadness, depression, social anxiety, self blame, ये सब आपने झेला, इसकी वजह से you cultivated empathy and compassion for others. आप उन लोगों को भी पहचानने लग गए जिनके साथ ये हुआ है। अपने खुद के दुख की वजह से, अपने खुद के अंदर हुए लोनलीनेस की वजह से, आइसोलेशन की वजह से, सैडनेस की वजह से आपके अंदर वो दवा आ गई। यानी कि दर्द का इलाज वही करता है जिसके पास उस दर्द की दवा हो, और दर्द की दवा उसी के पास होती है जिसके पास दर्द हो। क्योंकि आपके पास वो दर्द था, आप उस दर्द से झेले थे, आपने उसका घाव, उसका वूंड, उसका इलाज किया था उस वूंड का, या अभी भी कर रहे हो, तो आपको ऐसे लोग दिख जाते हैं या ऐसे लोग मिल जाते हैं। जैसे कि मेरे इस वर्क में मुझे बहुत से एनिमल लवर्स मिले हैं। इनफैक्ट एक लेडी मेरे पास आई थी, उनको कैंसर की बीमारी हो गई थी, उनका इलाज कहीं और नहीं हो पा रहा था, उन्होंने मेरे से थेरेपी ली थी, छः सात सेशंस लिए थे और उसके बाद उनकी रिपोर्ट में कैंसर ही नहीं रहा। तो मैंने उनको आगे जाके दो तीन सेशंस के बाद कहा कि आप एनिमल्स रख लो अपने पास, दो चार बिल्ली के बच्चे या कुत्ते के बच्चे, पिल्ले रख लो, प्यार से पालना उन्हें, ये नहीं कि मैंने बोला है तो ज़बरदस्ती रख रहे हो। वो इतनी लोनली भी थी, उनकी लाइफ में इतना पेन था, वो इतनी ठुकराई हुई थी, हर जगह से डिस्कार्डेड थी कि वो जो बिल्ली के बच्चे उन्होंने पाले तो उन बिल्ली के बच्चों ने उन्हें ठीक कर दिया, उनका इलाज कर दिया। सोचो, प्रेम से, प्यार से, अनकंडीशनल लव से। क्योंकि मैंने भी देखा है मेरे लाइफ में भी एनिमल्स ने बहुत अच्छा रोल प्ले किया है, कुदरत ने, पानी ने, पहाड़ों ने, और सबसे ज़्यादा सीताराम के नाम ने, मेरे मास्टर्स ने। और आप सोचिए, मैं वो लड़की हूँ, मैं आपके सामने अगर ये चैनलिंग्स आज बना रही हूँ तो मैं वो लड़की हूँ जो मल्टीनेशनल कंपनीज़ में काम करती थी, जो बहुत बड़ी मार्केटिंग की जॉब करती थी, जो मुंबई में रह के आ चुकी है, जिसने एक किताब लिखी है, एक फ़िल्म लिखी है, सीरियल्स में काम किया है, पचास फिल्मों की, चालीस फिल्मों की मार्केटिंग करी है। वो लड़की ये कह रही है कि राम नाम जपो या आध्यात्मिकता में जाओ या उससे कनेक्ट हो जाओ तो कोई तो बात होगी। एटलीस्ट मैं ये बोल पा रही हूँ। कितने तो ऐसे जो बेचारे बोल ही नहीं पाते, वो ऐसी तबाह बर्बाद हो जाते हैं, फंस जाते हैं, ट्रैप से निकल ही नहीं पाते। कुछ ऐसे सेलिब्रिटीज़ हैं जिन्होंने मुझे खुद ये बातें बोली हैं कि मैं एक ट्रैप में फंस चुका हूँ, मैं एक ट्रैप में फंस चुका हूँ, मैं इससे निकल नहीं पा रहा, तुम बहुत लकी हो, तुम निकल गई।
तो दोस्तों, इस बिट्रेयल ने, इस लोनलीनेस ने, इस पेन ने आपको एक बहुत बढ़िया गिफ्ट दिया और वो था रेजिलियंस स्ट्रेंथ का। देखिए, इसमें लिखा हुआ है, इंग्लिश में लिखा है मैंने, some children develop inner strength and started relying on themselves, they developed independence. आपने खुद को, जिस बात से मुझे शुरुआत में मेरे चेहरे पे स्माइल आ रही थी अगर आपको याद हो, आपने अपना बेस्ट फ्रेंड खुद को ही बना लिया। आप अपने बेस्ट फ्रेंड बन गए। आपको अपनी कंपनी बहुत अच्छी लगती है, आपको अपने आप से बातें करना पसंद है, आप अपने साथ घूमने जाते हो, आपको किसी की ज़रूरत नहीं, आप सोलो ट्रिप्स भी कर सकते हो और आपको हर जगह अच्छे लोग मिल जाते हैं कहीं ना कहीं। ये ज़रूरी नहीं हर जगह अच्छे लोग ही मिले, फिर ये नहीं कि मेरी बातें सुन के निकल गए बैग लेके। प्रिपेयर रहना, बुरे और अच्छे एक्सपीरियंसेस हर जगह होते हैं, लेकिन कोई ना कोई व्यक्ति आपको ऐसा ज़रूर मिलेगा इस ज़िंदगी के सफ़र में जो आपका बेस्ट फ्रेंड बन जाएगा। हीलिंग के बाद आपको बेस्ट फ्रेंड्स मिलेंगे और वो भी आपको कहेंगे कि आप उनके बेस्ट फ्रेंड हो, वो भी आपको बोलेंगे कि आप उनके सब कुछ हो। धीरे धीरे होएगा ये। कई दफ़े आपको बहुत काम के लोग मिलेंगे, बहुत अच्छे लोग मिलेंगे, लेकिन उनके अंदर इतना क्रोध, इतना पेन, इतने वूंड्स होंगे कि वो आपको तंग भी करेंगे कभी कभी। एज अ टीचर फिर आपको उनकी मदद करनी पड़ेगी, एज अ गाइड, और उनको सिखाना पड़ेगा कभी कभी, और कभी कभी उनको भी इग्नोर करना पड़ेगा ताकि वो भी अकेले बैठे जाके, उन्हें भी पछतावा होए कुछ बातों का, उन्हें भी आइसोलेशन में बैठना पड़े। ये नहीं कि आप उन्हें पनिशमेंट दे रहे हो, आप उनको ये सिखा रहे हो कि भाई तुम्हारे अंदर ही वो बेस्ट फ्रेंड है जिसे तुम बाहर तलाश रहे हो। तो ये जो भी एनर्जी होती है ना, इतनी पावरफुल होती है, ये सिर्फ खुद को ही इंडिपेंडेंट नहीं बनाती है, ये औरों को भी इंडिपेंडेंट बनाने की प्रेरणा देती है। इसमें इतनी पावर है। तो आज मैंने जिससे भी बात करी है, जो भी लोग इस एनर्जी से रेजोनेट करते हैं, इतना सब कुछ हुआ है आपके साथ, फिर भी आप यहाँ पे बैठ के ये वीडियो देख रहे हो, जहाँ भी हो आप, तो आपको सैल्यूट है मेरा। मैं आपको बहुत ज़्यादा रिस्पेक्ट करती हूँ। मुझे लगता है आप एक बहुत अमेजिंग, बहुत ही उम्दा व्यक्ति हो, बहुत ही उम्दा इंसान हो, क्योंकि आप अपने ऊपर वर्क कर रहे हो। जो इंसान अपने ऊपर वर्क करता है, जो अपने फ्लॉज को हटाने की कोशिश करता है, ईगो उसके पास नहीं आती, और ईगो वाले लोग भी उससे चिढ़ जाते हैं। तो अगर वो जाते हैं तो जाने दो, गुड बाय, यहीं से गुड बाय बोल दो उन्हें, ठीक है। So this is where I am gonna close this channeling session. Thank you so much for being here. Thank you, thank you, thank you कि आप इनर वर्क कर रहे हो। पीछे से कुछ कंस्ट्रक्शन की आवाज़ भी आ रही है, तो ये एक साइन है कि मुझे इस वक्त इस चैनलिंग को भी क्लोज कर देना चाहिए। I will see you soon in another one. Personal sessions के लिए ये मेरा ईमेल एड्रेस है, और नीचे नीचे ज़रा ध्यान से देखिए, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में सब कुछ है। जो लोग मुझसे पूछते रहते हैं आपका मेल आईडी कहाँ है, तो ईमेल आईडी अब मैंने यहाँ लिख के देना शुरू कर दिया है। वो कहाँ है डिटेल्स रीडिंग की, वो सब नीचे हैं, अंडर बिलो।
अंडरग्राउंड, ठीक है। तो इस पर नीचे क्लिक कीजिए, इसमें थेरेपीज़, इसमें personal sessions, इसमें सारी डिटेल्स है। इस बात की चिंता मत करना कि आप अगर मेरे पास सेशन लेने आओगे तो कहीं वो एक घंटे में ख़त्म तो नहीं हो जाएगा, या कहीं आप भी हमें औरों की तरह कोई गोली तो नहीं दे दोगे, कोई दवाई तो नहीं दे दोगे। नहीं, हमारे पास एक ही दवाई है और वो है प्यार की दवाई। Love is the only medicine that can heal all the sickness of this planet. और ये दवाई हमको मिलती है हमारे मास्टर से और पूरे राम दरबार से। Alright, so one love, peace out and जय श्री राम।